हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सभी पढ़ाई? एकदम बढ़िया, एकदम मजेदार। ओके, तो सबसे पहले ओके एक्सट्रीमली सॉरी, थोड़ा सा लेक्चर में गैप हो गया क्योंकि मैं अवेलेबल नहीं था, तो लेक्चर कंटिन्यूअस नहीं आ पा रहे थे, बट हाँ अब मैं वापस आ गया हूं। लेक्चर तुमको अब कंटिन्यूअस मिलेंगे और बहुत ही बेहतरीन तरीके से मिलेंगे। Okay, so my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, JR College में, जो कि पार्ट है JR Tutorial का। ओके, आप लोग को पता है, मैं वापस बता रहा हूं कि भाई जो भी नए लेक्चर्स हैं, नए वीडियोस हैं, वो JR College पे आएंगे, ना कि JR Tutorial पे। तो अगर अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो क्या करना है, सबसे पहले बटन दबाओ, ओके, फटाफट चैनल को जाके फटाफट subscribe करो और फटाफट share करो। सबसे पहला काम ये करना है। ओके, तुमको पता है, देखो ऑलरेडी JR Tutorial पे वीडियोस अवेलेबल हैं, बट ये नया बैच है, तुम्हारे लिए हम लोग बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, तो तुम्हारा काम क्या बनता है भाई, वीडियो को जितना ज्यादा share कर सकते हो share करो, सबसे पहला काम ये है। ओके, चलो, so we have started the topic which is nothing but rotational dynamics. हम लोग ने Rotational Dynamics स्टार्ट किया था। Rotational Dynamics में हम लोग ने दो टॉपिक, दो लेक्चर्स ऑलरेडी कवर कर लिए थे। दो लेक्चर्स में हम लोग ने सारा सर्कुलर मोशन की कहानी समझ ली थी, हम लोग ने यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की कहानी समझ ली थी, हम लोग ने बैंक रोड देख लिया था, हम लोग ने हॉरिजॉन्टल रोड देख लिया था, ओके, हम लोग ने वेल ऑफ डेथ देख लिया था। ये सारी चीजें हम लोग ने देख ली थी। आज हमको क्या बात करना है, आज हमको बात करना है ConicalPendulum की, हमको बात करना है VerticalCircular Motion की, और हमको बात करना है vehicle at the top of the convex over bridge की बात करना है। ओके, तो ये तीन चीजों की बात आज हम लोग करेंगे। ओके, क्लियर? अगर किसी को कुछ डाउट है तो यहाँ पे Instagram हैंडल दिया हुआ है, तुम लोग जाके मुझे वहां पे डीएम कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो आज हम लोग देखेंगे ConicalPendulum। अब ConicalPendulum क्या होता है, तुमको सिंपल पेंडुलम पता होगा, तुमने कहीं ना कहीं सुना भी होगा, और ये ConicalPendulum का डेरिवेशन हम लोग ने 11th में भी कर लिया है। अगर तुमको याद होगा, मोशन इन अ प्लेन का एक चैप्टर था, चैप्टर नंबर 3 I guess so, उसके अंदर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का एक छोटा सा टॉपिक था, उसके अंदर हम लोग ने ConicalPendulum का डेरिवेशन कर लिया है। वापस हम लोग ने वहां पर डेरिवेशन किया हुआ है, याद रखना, ये हम लोग रिवाइज कर रहे हैं। ओके, तो फटाफट रिकॉल कर लो। ओके, चीजें जितनी तुम अपने से रिकॉल करोगे उतना ज्यादा फायदा है तुमको। Okay, so let us start with ConicalPendulum. ConicalPendulum क्या होता है बेसिकली, ऐसा सिंपल पेंडुलम, ये एक तरह का सिंपल पेंडुलम है। सिंपल पेंडुलम मतलब क्या भाई, नीचे क्या होगा, बॉब होगा, और यहां पे एक मासलेस स्ट्रिंग होगा। ओके, और जो एक्सटेंड नहीं हो सकता, मतलब जो इलास्टिक नहीं है भाई, उसमें बोलते हैं ना उसका जो लेंथ है वो चेंज नहीं होगा। अब इस स्ट्रिंग को लो, हम ऐसे ऐसे करेंगे तो ये हो जाएगा सिंपल पेंडुलम। अब इसको क्या करेंगे, कोनिकल घुमाएंगे ऐसे, ये जो है ये तुम्हारा हो गया ConicalPendulum। ओके, इसको बोलते हैं ConicalPendulum। मतलब जो तुम्हारा बॉब है, बॉब को ध्यान से देखो, वो एक सर्कल बना रहा है, हॉरिजॉन्टल सर्कल बना रहा है, और तुम स्ट्रिंग को अगर ध्यान से देखोगे ना तो स्ट्रिंग तुम्हारा एक कोन बना रहा है, कोन लाइक स्ट्रक्चर बना रहा है। ओके, तो इसको बोलते हैं ConicalPendulum। तो यहां पे हमको क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन आते हैं भाई, what will be the time period of the ConicalPendulum। Time period क्या होगा ConicalPendulum, मतलब उसको एक सर्कुलर मोशन करने के लिए कितना टाइम पीरियड लगेगा। ओके, वो चीजें हमको यहाँ पे देखनी है। सो लेट अस कंसीडर, यहाँ पे देखते हैं, पहले एक ConicalPendulum एज्यूम कर लेते हैं। This is the ConicalPendulum। मान लो, मान लो ये ConicalPendulum है और मान लो ये ऐसा हॉरिजॉन्टल सर्कल बना रहा है एक, मान लो हॉरिजॉन्टल सर्कल बन रहा है इस तरह कुछ ऐसा। ओके, ऐसा ऐसा हो रहा है, हॉरिजॉन्टल सर्कल है, ये क्या है, हॉरिजॉन्टल सर्कल है। अब कुछ बेसिक फंडा है जो अपन देखेंगे भाई कौन-कौन सा फोर्सेस, कौन-कौन सी चीजें यहाँ पे अपने को गिवन है। तो कुछ चीजें अपने को गिवन रहती हैं, दैट इज नथिंग बट ये टीटा, इसको बोलते हैं सेमी कोनिकल एंगल। क्या बोलते हैं, सेमी कोनिकल एंगल बोलते हैं। ओके, लेट्स से यहाँ पे टेंशन लग रहा है, उस टेंशन को हम लोग ले लेंगे T dash. Okay, why T dash, why not T, because T we are going to use for, हम किसके लिए यूज करेंगे, हम यूज करेंगे टाइम पीरियड के लिए। ओके, किसके लिए यूज करेंगे हम लोग, टाइम पीरियड के लिए यूज करेंगे। ओके, अब यहाँ पे देखो भाई नीचे क्या एक्ट होगा, नीचे वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक फोर्स एक्ट होगा जिसको हम लोग बोलेंगे वेट, mg, यस और नो। अगर इस बॉब का मास है m तो उसका वेट कितना हो जाएगा, mg, और वेट हमेशा कहां एक्ट करता है, टुवर्ड्स द डाउनवर्ड डायरेक्शन, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में mg एक्ट होगा, यस और नो। ओके, इतनी बेसिक चीजें हैं। और इसका लेंथ गिवन होगा, ये जो, अ, स्ट्रिंग है ये स्ट्रिंग का लेंथ गिवन होगा, लेट्स से एल। ओके, एल गिवन है। ओके, अब कुछ चीजें हैं जो हम एज्यूम करेंगे। तो लेट्स से मान लो ये सर्कल है, इसका रेडियस आर हो जाएगा, और मान लो ये जो हाइट है वर्टिकल हाइट, इसको एच मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, एच मान लेते हैं वर्टिकल हाइट का, और ये सर्कल का रेडियस क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। ओके, अब बेसिक कहानी है, देखो यहाँ पे कौन-कौन से फोर्स हैं, कौन-कौन से फोर्स हैं, कैसे काम करेंगे। तो अगर हम लोग देखने जाएं तो along the string, along the string एक कंपोनेंट लगेगा, और अगर ये टीटा है तो मेरे ख्याल से ये भी टीटा हो जाएगा, बेसिक कंसेप्ट है। ये अगर टीटा है, ये mg है, तो दिस बिकम mg cos theta, भाई जिसके साथ टीटा अटैच होता है दैट बिकम कॉस, ये हमको रटा हुआ है। और एक मेरे को अंदर की तरफ लगेगा, हाँ या ना, अंदर की तरफ अगर हम लोग देखने जाए तो क्या लगेगा, दैट इज mg sin theta, हाँ या ना, बराबर। यहां पे देखो एक अंदर की तरफ mg sin थीटा और यहां पे क्या लग रहा है, दैट इज mg cos theta। तो अब ध्यान दो जरा, कहानी देखो। अब अगर सर्कुलर मोशन हो रहा है तो सर्कुलर मोशन हो रहा है मतलब एक कंपलसरी फोर्स आएगा, and that compulsory force is nothing but a centripetal force, हमको पता है। ओके, तो यहां पे जो नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स है वो कौन प्रोवाइड कर रहा है भाई, अंदर की तरफ कौन सा फोर्स लग रहा है, अंदर की तरफ फोर्स लग रहा है mg sin थीटा। तो मेरे को सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड करेगा, सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा mg sin theta, yes और नो। ओके, तो यहां पे मैं बोल सकता हूं द नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स, कहानी देखो सेम टू सेम है, कुछ अलग नहीं लगेगा तुमको। ओके, ऐसा नहीं है कि कुछ अलग चल रहा है। हम लोग ने जब, अ, अ, डेथ ऑफ वेल के लिए, अ, वेल ऑफ डेथ के लिए किया था, मौत के कुएं के लिए किया था, सेम तरह से हम लोग ने जब बैंक रोड के लिए किया, सेम कहानी। भाई हम लोग देखते हैं कि भाई सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है, जो सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है उसके इक्वल्स टू वो वैल्यू लिख दो, यस और नो। तो द नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स।
is provided by, कौन प्रोवाइड कर रहा है जरा देखो तो, is provided by that is okay. अब मान लो कहीं कहीं तुमको ऐसा लगेगा कि सर एमजी के साथ नहीं चल रहा है, ओके, मान लो कि सर एमजी के साथ हमको दिमाग नहीं लगाना है, हमको टेंशन के साथ दिमाग लगाना है, तो टेंशन के साथ भी लगा सकते हो। देखो जरा कहानी तुमको वो भी बता देता हूं, अगर कहीं पे तुमको ऐसा लगे कि सर हमको एमजी के साथ नहीं लगाना, हमको टेंशन के साथ, तो टेंशन के साथ भी किया जा सकता है, बस कहानी कैसे बदल जाएगी देखो जरा। अब यहां पे टेंशन का दो कंपोनेंट ले लो, अब मान लो ये थीटा है तो इसके टर्म में ये अल्टरनेट हो जाएगा, मतलब ये थीटा हो जाएगा, तो this become T dash cos theta, और यहां पे सेंटर की तरफ एक फोर्स लगेगा that is T dash sine theta, हाँ है ना। यहां पे भी कहानी वही है भाई। देखो सेंट्रीपिटल फोर्स तुमको कौन प्रोवाइड कर रहा है, टी डैश साइन थीटा, तो हम लोग बोल सकते हैं the necessary centripetal force is provided by, कौन प्रोवाइड कर रहा है, that is T dash sine theta. तो जरा ध्यान से देखो, टी डैश साइन थीटा किसके बराबर हो जाएगा, टी डैश साइन थीटा बराबर हो जाएगा that is M V square by R के बराबर हो जाएगा, हाँ है ना। ओके, अब देखो जरा ये वर्टिकल कंपोनेंट किससे बैलेंस्ड हो रहा है, वर्टिकल कंपोनेंट बैलेंस्ड हो रहा है that is T dash cos theta, किसके बराबर हो जाएगा वो, एमजी के बराबर हो जाएगा, हाँ है ना। अब दोनों को सिंपली क्या करना है, दोनों को डिवाइड कर दो, दोनों को डिवाइड करोगे तो क्या मिलेगा, देयरफॉर ओके ऊपर है T dash sine theta divide by T dash cos theta is equals to, divide करोगे क्या मिलेगा, that is M V square by R divide by M G. देखो जरा T dash T dash cancel, हाँ या ना, टी डैश टी डैश कट गया, साइन बाय कॉस क्या हो जाएगा, that become tan, हाँ या ना। साथ में साथ में बोलते जाओ, मेरे साथ बोलते जाओ, तुम लोग प्रैक्टिस करते जाओ मेरे साथ भाई। साइन बाय कॉस टैन हो गया, यहां से देखो मास मास गेट कैंसल, क्या मिलेगा वी स्क्वायर, ये नीचे आ जाएगा R G, V square by R G आ गया, ये आर जी को यहां भेज दो, क्या मिलेगा that is R G tan theta, हाँ या ना, और यहां पे क्या रहेगा वी स्क्वायर। अब ये वी स्क्वायर को वहां भेज दोगे that become under root, that is v is equals to under root R G tan theta. कुछ याद आया इससे, कुछ याद आया कि नहीं आया भाई? सेम टू सेम डेरिवेशन हम लोग ने किया था, किस किसके लिए, बैंक रोड के लिए। बैंक रोड के लिए सेम कहानी थी वहां पे, बस वहां पे टेंशन की जगह क्या था, नॉर्मल रिएक्शन था। ओके, वहां पे टेंशन की जगह क्या था, नॉर्मल रिएक्शन, बाकी सारा कहानी सेम टू सेम था, बाकी सारा कहानी सेम टू सेम था। तो अगर तुमको कभी आया कि भाई ConicalPendulum का लीनियर वेलोसिटी बताओ कितना होता है, ConicalPendulum का लीनियर वेलोसिटी, तो ConicalPendulum का लीनियर वेलोसिटी कितना होता है, that is v is equals to under root R G tan theta, हाँ है ना, बात समझ में आ गई। ओके, अभी यहां पे कहानी खत्म नहीं हुई है। हम लोग का लक्ष्य क्या है, हमको क्या डिराइव करना है, हमको डिराइव करना है टाइम पीरियड। ओके, तो ये प्रोसीजर है भाई, ऐसे ऐसे करते जाएंगे तो अपने को टाइम पीरियड मिल जाएगा। ओके चलो, तो टाइम पीरियड के लिए थोड़ा सा इसको एडजस्ट करना पड़ेगा, एडजस्ट कर लेते हैं इसको फटाक से।
चलो ओके, कहानी कहां पे आ जाएगा देखो जरा, आपने वेलोसिटी निकाल लिया। अब अपने को पता है कि भाई वेलोसिटी किसके बराबर होता है, वेलोसिटी बराबर होता है एंगुलर वेलोसिटी से, और मैंने वो रिलेशन रटने बोला था, what is the relation between linear velocity and angular velocity. मैंने बताओ फटाफट फटाफट पहले कमेंट करके बताओ कि भाई लीनियर वेलोसिटी और एंगुलर वेलोसिटी में क्या रिलेशन था। अगर नहीं पता है तो यहां पे पहले वीडियो पॉज करो, इसके पहले वाला वीडियो जाओ देखो, फिर यहां पे जंप करो, नहीं तो कहानी फिर समझ में नहीं आएगी, वो मजा नहीं आएगा पढ़ने में, याद रखना। ओके, सो अपने को पता है भाई रिलेशन है that is v is equals to r omega, मैंने बोला था रट लो, यस और नो। तो v is equals to r omega where r is nothing but a radius and omega is nothing but angular velocity, है ना। अब ये दोनों जगह कंपेयर करेंगे तो मेरे को मैं बोल सकता हूं भाई what is the value of v, तो v क्या है, that is under root r g tan theta. तो यहां पे v के जगह क्या पुट कर सकता हूं, v के जगह पुट कर सकता हूं under root r g tan theta, है ना, is equals to r omega. और यहां पे लिख दो we know that, we know that, है ना, क्लियर। अब दोनों जगह क्या करो, स्क्वायर कर दो, और अगर स्क्वायर नहीं करना है बस तुमको सिंप्लीफाई करना है, ये आर को नीचे भेज दो, जैसे ही आर को नीचे भेजोगे क्या मिलेगा, that is r g tan theta divide by r square हो जाएगा। अब तुम लोग बोलोगे सर आर स्क्वायर कैसे हो गया, आर स्क्वायर इस तरह हो गया कि भाई जब ये आर नीचे जाएगा तो ये रूट के अंदर जाएगा, जब कोई चीज रूट के बाहर आती है तो उसका स्क्वायर गायब होता है, तो अगर कोई चीज रूट के अंदर जाएगी तो उसके पास स्क्वायर आ जाएगा, तो ये आर के पास यहां स्क्वायर आ गया। अब एक आर और एक आर कैंसिल हो गया, तो क्या बचा, that is g tan theta divide by r, हाँ या ना, ये किसका वैल्यू है, ये ओमेगा का वैल्यू, बराबर। अब what is tan theta, अगर तुम यहां से देखोगे तो tan theta का वैल्यू तुमको क्या मिलेगा, देखो जरा फ्रॉम फिगर, फ्रॉम फिगर जरा tan theta का वैल्यू निकालो। tan theta क्या होगा, that is opposite by adjacent, मतलब r by h। तो tan theta का वैल्यू पुट कर दो तो क्या हो जाएगा, tan theta का वैल्यू पुट करोगे तो g by r as it is, tan theta के जगह क्या आ जाएगा, tan theta के जगह आएगा that is opposite मतलब r adjacent, adjacent मतलब h, तो यहां पे क्या आ जाएगा r by h, आया ना। देखो जरा r r get cancel, omega क्या मिलेगा, ओमेगा मिलेगा g by h, तो omega is equals to under root g by h, है ना। ओके, अब मुझे ओमेगा मिल गया, मुझे टाइम पीरियड का रिलेशन पता है ना भाई, ओमेगा और टाइम पीरियड में रिलेशन हमको रटा हुआ होता है, दैट is nothing but क्या होता है रिलेशन जरा बताओ तो, that is t is equals to 2 pi by omega, हाँ है ना, we know that, ये सारी चीजें हमको पता है, याद रखना पहले से ही। ओके, ये हम लोग ने 50 बार पढ़ा है भाई, time period is equals to 2 pi by omega, तो 2 pi by omega, what is omega, omega is nothing but g by h, substitute the value, तो that is t is equals to 2 pi by under root g by h. अब ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, that is t is equals to Two pi under root h by g, हाँ या ना? क्या हो जाएगा? T is equal to two pi under root h by g. अब क्या होता है, ज्यादा करके हमको h का वैल्यू नहीं पता होता है, ज्यादा करके हमको वैल्यू पता होता है L का। ओके, ज्यादा करके हमको L का वैल्यू पता होता है। तो h और L में जरा रिलेशन देखो, कुछ रिलेशन बनता है क्या? यहां पे cos कंसीडर करो जरा, तो यहां से अगर cos निकालोगे तो cos थीटा क्या मिलेगा? Cos थीटा क्या होगा? From figure, from figure we can say that cos theta, what is cos theta? That is adjacent h by hypo, that is L, हाँ या ना? तो cos theta is equals to h by L। यहां से देखो h क्या मिलेगा, therefore h is equals to L cos theta। तो h के जगह मैं L cos theta पुट कर सकता हूं, therefore टाइम पीरियड क्या मिलेगा मेरे को, t is equals to 2 pi under root L cos theta by g। ये है कहानी तुम्हारे टाइम पीरियड की, किसके? ConicalPendulum की। याद रखना ये ConicalPendulum का टाइम पीरियड है। ओके, अब मान लो ये थीटा है, ऐसे एंगल ऐसे बना रहा है, एंगल ऐसे बना रहा है। ओके, अब जैसे जैसे एंगल छोटा होता जाएगा, एंगल छोटा होता जाएगा, भाई थीटा का वैल्यू नियरली क्लोज टू वन होते जाएगा। और जैसे ही थीटा का वैल्यू वन कर दोगे ना, मतलब कॉस थीटा का वैल्यू वन कर दोगे ना, तो ये जो टाइम पीरियड है, ये टाइम पीरियड आ जाएगा तुम्हारा सिंपल पेंडुलम का। Okay, the formula for the time period for the simple pendulum is nothing but T is equals to two pi under root L cos theta. Okay, वो किसके लिए? वो एल कॉस, वहां पे कॉस थीटा नहीं आता, under root L by g, खाली एल बाय जी आता है, वहां पे कॉस थीटा नहीं रहेगा, याद रखना। किसके लिए? सिंपल पेंडुलम के लिए। ये क्या पढ़ रहे हैं? ConicalPendulum पढ़ रहे हैं, इसलिए यहां पे क्या आता है? Under root L cos theta. कोण बनेगा ना, मतलब यहां पे कुछ तो एंगल रहेगा, यस और नो। तो अगर मैं देखने जाऊं टाइम पीरियड, टाइम पीरियड किन किन चीजों पे डिपेंड करता है? तीन चीजों पे डिपेंड करता है। सबसे पहले two pi under root constant है, हटा दो, that is L the length of the ConicalPendulum, theta मतलब भाई what is the angle of the semi conical, and g, g is nothing but acceleration due to gravity. Okay, इन तीन चीज पे क्या करता है? टाइम पीरियड डिपेंड करता है। किसका? ConicalPendulum का। क्लियर? बात समझ में आ गई? अगर पूछा derive the formula for the ConicalPendulum, भाई ये पूरा का पूरा डेरिवेशन है, ये डेरिवेशन दिमाग में बैठा लो और ये डेरिवेशन दिमाग में उतार लो। समझ में आ गया एवरीवन? पक्का? स्टार्ट करें कहानी, आगे बढ़े। चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे VerticalCircular Motion. ओके, अभी तक हम लोग ने जितना भी सर्कुलर मोशन पढ़ा सारा का सारा हॉरिजॉन्टल हो रहा है, सारा का सारा हॉरिजॉन्टल। भाई डेथ ऑफ वेल देखने गए, वेल ऑफ डेथ देखने गए, वेल ऑफ डेथ में क्या हो रहा था? ऐसे चक्कर लगा रहा था गाड़ी। ओके, हम लोग देखने गए बैंक रोड, गाड़ी ऐसे टर्न ले रही है, यस और नो, हॉरिजॉन्टल टर्न ले रही है, ऐसे गाड़ी घूम रही थी क्या? ना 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 ना, हॉरिजॉन्टल टर्न ले रही है गाड़ी, यस और नो। अभी हम लोग ने ConicalPendulum देखा तो ConicalPendulum में भी हॉरिजॉन्टल की कहानी है। ओके, बट ये जो कहानी है ना, ये वर्टिकल मोशन है। ओके, VerticalCircular Motion मतलब ये जो सर्कुलर मोशन हो रहा है ये ऐसे हो रहा है, ऐसे सर्कुलर मोशन हो रहा है। तो इसका जो फिनोमिना है वो थोड़े बाकी सर्कुलर मोशन से थोड़ा सा अलग हो जाता है। ओके, इसमें क्या-क्या चेंजेस आते हैं, क्या-क्या होता है, वो सारा चीज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ओके, तो यहाँ पे देख लो, let us consider a VerticalCircular Motion। एक VerticalCircular Motion कंसीडर करते हैं हम लोग। Let's say this is the VerticalCircular Motion, ये एक VerticalCircular Motion है।
अब क्या क्या कहानी आती है देख लो। अब VerticalCircular Motion किसकी वजह से होगा, तुमने बचपन में किया रहेगा, एक रस्सी लो और उस पर एक पत्थर बांधो और ऐसे ऐसे घुमाओ, ओके, ऐसे ऐसे घुमाओ, तो तुम देखो भाई VerticalCircular Motion ऐसे ऐसे घूम रहा है, यस नो, ऐसे, this is nothing but a VerticalCircular Motion, okay. मतलब तुमने किया रहेगा बचपन में, रस्सी लेके उस पर पत्थर बांध के ऐसे ऐसे घुमाया रहेगा, यस नो, तो this is nothing but a VerticalCircular Motion। वो क्या है, वो एक VerticalCircular Motion है। अब VerticalCircular Motion में अगर हम लोग देखने जाए ना तो बेसिकली हम लोग तीन जगह का बहुत ज्यादा डिस्कशन करते हैं। फर्स्ट इज नथिंग बट जिसको हम लोग टॉप मोस्ट पोजीशन बोलते हैं, this is called as top most position. Let's say यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिंग से बांधा हुआ है और ये एक पत्थर है, ओके, तो ये होता है टॉप मोस्ट पोजीशन, ओके। एक होता है बॉटम मोस्ट पोजीशन और एक होता है मिडवे पोजीशन। क्या होता है, मिडवे पोजीशन, ओके। तो टॉप मोस्ट, बॉटम मोस्ट और मिडवे, ये तीनों पोजीशन के बारे में अपन डिस्कस करेंगे। भाई तीनों पोजीशन पे what will be the velocity, तीनों पोजीशन पे what will be the tension, okay, ये सारा चीज हम लोग डिस्कस करेंगे। क्लियर बात में आ गई एवरीवन? चलो, so let us start with the topic, okay. So मान लो टॉप मोस्ट पे है और मुझे पूछा है भाई what will be the velocity at the top most. अगर मैं कोई भी चीज ऐसा घुमा रहा हूं, कोई भी चीज ऐसा घुमा रहा हूं तो टॉप मोस्ट पे उसकी वेलोसिटी क्या होगी ये मुझे बताओ, ये मुझे समझाने की कोशिश करो कि भाई टॉप मोस्ट पे उसको कितना वेलोसिटी देना है कि वो अच्छे से सर्कुलर मोशन कर ले, कैसे अच्छे से सर्कुलर मोशन कर ले, ओके। तो let us start with, let us start with कहानी, ओके। तो मान लो कि ये फर्स्ट पोजीशन है, इसको नाम दे दो वी वन, ये सेकंड पोजीशन है, इसको नाम दे दो वी टू, और ये थर्ड पोजीशन है, नाम दे दो इसको वी थ्री, ओके। चलो सबसे पहले टॉप मोस्ट की बात कर रहे हैं हम लोग, किसकी बात कर रहे हैं, top most, top most position. तो टॉप मोस्ट पोजीशन पे अगर हम लोग देखने जाए तो टॉप मोस्ट पोजीशन पे क्या होगा भाई, क्या क्या फोर्स लगेंगे वो चीज को थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले लगेगा इसका वेट, और वेट हमेशा कहां लगता है तुमको पता है, that is towards downward direction, है ना, एमजी, है ना। टेंशन लगेगा भाई, टेंशन कैसे लगेगा, टेंशन लगेगा away from the body, away from the body बोले तो नीचे, बॉडी से दूर, यस नो, बॉडी से दूर बोले तो नीचे, यस नो, धागे के अलोंग लगेगा बट बॉडी से दूर लगेगा, ओके। मतलब यहां पे अगर हम लोग देखने जाएं तो दोनों के दोनों टेंशन और एमजी दोनों के दोनों कहां लग रहे हैं, टुवर्ड्स सेंटर। मतलब नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है भाई, नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है तुम्हारा टेंशन और एज वेल एज तुम्हारा एमजी, हाँ या ना, ये दोनों के दोनों मिलके क्या करेंगे, सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेंगे, बराबर, हाँ या ना, बात समझ आ रही कि नहीं समझ आ रही है? तो यहां पे मैं बोल सकता हूं भाई जो नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स है that is MV square by R, वो कौन प्रोवाइड कर रहा है, वो प्रोवाइड कर रहा है टेंशन प्लस एमजी।
है ना। Let's say यहाँ पे वेलोसिटी 1 ले लो और टेंशन भी 1 ले लो, because, uh, पहला पोजीशन है ना, तो let's say tension 1। Okay, अब यहाँ पे जो बात करेंगे ना वो बात करेंगे मिनिमम वेलोसिटी के लिए। फॉर मिनिमम वेलोसिटी, कम से कम velocity, for minimum velocity, okay, there will be, there will be a slack in the string. Okay, अब ये कहानी को समझो, ये क्या लिखा है सर, ऐसी लिख रहे हैं क्या? देखो भाई, हम देख रहे हैं कि कम से कम इसको कितनी वेलोसिटी चाहिए यहां से नीचे आने के लिए। ओके, यहां से नीचे आने के लिए कम से कम कितनी वेलोसिटी चाहिए। ओके, ज्यादा से ज्यादा क्यों नहीं देखेंगे? Because यहां पे बहुत कम वेलोसिटी लगेगी ना भाई, ये हमको सिर्फ धक्का देना है, ग्रेविटी अपने आप उसको नीचे लेके आएगी। जैसे ये मेरा हाथ है, मान लो ऐसा हाथ है मेरा, ओके, अब इसको खाली हल्का सा थोड़ा नीचे कर देता हूं, तुमको फ्रेम में दिखेगा। अब ये ऐसा है, अब इसको देखो थोड़ा सा हल्का सा धक्का देना है, हल्का सा धक्का देना है तो ग्रेविटी अपने आप इसको नीचे लेके आएगी, मतलब वहां पे सर्कुलर मोशन अपने आप होगा। हमको सिर्फ क्या करना है, हल्का उसको धक्का देना है। तो जब हल्का धक्का देना है तो यहाँ पे जो स्ट्रिंग होगा ना वो एकदम टाइट नहीं होगा। ओके, वो क्या होगा, वहां पे थोड़ा सा स्लैक होगा। क्या होगा, स्लैक होगा। अब स्लैक होगा तो ये स्ट्रिंग ऐसे नीचे गिर जाएगी, बट मेरे को थोड़ा सा धक्का देना है। अब जैसे मैं इसको थोड़ा सा धक्का दूंगा ये कहां जाएगा, आगे की तरफ जाएगा ना, मतलब वहां पे, अ, सर्कुलर मोशन क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। सर्कुलर मोशन क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो उसके लिए यहां पे हम लोग मिनिमम वेलोसिटी निकालते हैं। तो for minimum velocity there will be a slack in the string, और जैसे ही स्ट्रिंग में स्लैक हुआ भाई टेंशन क्या हो जाएगा, टेंशन हो जाएगा जीरो। यहां पे जो टेंशन लग रहा है that tension become zero, वो टेंशन क्या हो जाएगा, वो टेंशन जीरो हो जाएगा। क्लियर, बात समझ में आ रही है एवरीवन? ओके, क्यों टेंशन जीरो हो रहा है? क्योंकि हम लोग मिनिमम के लिए देख रहे हैं। हाँ, मैक्सिमम के लिए भाई हम लोग कितना भी जोर से घुमा सकते हैं, कितना भी जोर से घुमा सकते हैं, बट कम से कम कितने से घुमाना है भाई, जब तुम्हारा टेंशन जीरो होगा तब। ओके, याद रखना ये कंडीशन है। तो जैसे ही टेंशन वन जीरो हुआ क्या मिलेगा, that is M V one square by R is equals to M G, M और एम कटा, आर इधर जाएगा तो we one का square is equals to R G, तो we one क्या मिलेगा, we one मिलेगा अंडर रूट आर जी। तो this is the minimum velocity, ये कम से कम वेलोसिटी याद रखना, मिनिमम। सबसे VerticalCircular Motion में अगर तुमको याद होगा तो सबसे कम वेलोसिटी कहां पे लगती है, सबसे कम वेलोसिटी लगती है एट the top most. ये मेरा टॉप मोस्ट है तो यहां पे सबसे कम वेलोसिटी लगती है, याद रखना। क्लियर, बात समझ में आ रही है एवरीवन? पक्का? ओके, कहानी समझो, बस कहानी धीरे धीरे समझते जाओ, फील करते जाओ, तब तुमको अच्छा लगेगा। ओके, चलो आगे बात करेंगे, तो थोड़ा सा साइड कर देते हैं।
अब बात करते हैं बॉटम मोस्ट की। ओके, लेट्स से ये this is the bottom most. आराम आराम से पढ़ेंगे, ये तुम्हारा बॉटम मोस्ट है। तुम लोग भी बोल रहे हो आज सर बहुत आराम से पढ़ा रहे हैं, नहीं तो ऐसे बहुत तेज जाते हैं सर। ओके, आराम से पढ़ाएं, कारण ये है कि थोड़ा सा बोलते हैं ना पेस में आने को टाइम लगता है, तो धीरे धीरे जाएंगे, धीरे धीरे। ओके, चीजें अच्छे से समझेंगे, बहुत अच्छा टॉपिक है, बेहतरीन टॉपिक है। रोटेशनल डायनेमिक्स मैं बहुत पसंद करता हूं पढ़ाने के लिए, ओके, समझाने के लिए, तो चीजें धीरे धीरे खाली समझते जाओ। ओके, देखो, सो लेट्स से अब बात करेंगे हम लोग, अब डिस्कशन करेंगे बॉटम मोस्ट की। ओके, अब बॉटम मोस्ट के लिए अपन क्या करेंगे, बॉटम मोस्ट के लिए अपने को एक वेलोसिटी पता चल गई, that is top most. Top most के लिए वेलोसिटी कितना है, that is v1 is equal to under root r g. अब बॉटम मोस्ट के लिए वेलोसिटी क्या लगाएंगे अपन, बॉटम मोस्ट के लिए वेलोसिटी लगाएंगे, बॉटम मोस्ट के लिए वेलोसिटी क्या लगाएंगे, बॉटम मोस्ट के लिए अपन लगाएंगे भाई conservation of energy, because there will be no external force. भाई कोई नॉन कंजर्वेटिव फोर्स यहां पे है ही नहीं। हम एज्यूम कर रहे हैं कि भाई there will be no air resistance, ऐसा मान के चलो कि भाई कोई भी एयर रेजिस्टेंस नहीं होगा। अब कोई भी नॉन कंजर्वेटिव फोर्स नहीं है, इसका मतलब यह है कि यहां पे कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लग सकता है। तो बाय कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम किसके लिए, for bottom most, okay, top most के लिए हो गया, for bottom most, bottom most position के लिए क्या हो जाएगा, बाय कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी हम लोग क्या लगाएंगे, बाय कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। हमको पता है भाई कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी क्या होता है, total energy always remain conserved. By conservation of energy, by conservation of energy क्या हो जाएगा, by conservation of energy, by total energy at top most will be equals to the total energy at bottom most. मतलब भाई यहां पे जो टोटल एनर्जी होगी और यहां पे जो टोटल एनर्जी होगी, ये दोनों एनर्जी क्या होगी, बराबर होगी। तो जो टोटल एनर्जी वन पे होगा वही टोटल एनर्जी टू पे होगा, हाँ या ना? ओके, तो जरा ध्यान से देखो, यहां पे ध्यान से देखने की कोशिश करो भाई, what is total energy at top most, that is kinetic energy plus potential energy, हाँ या ना? What is total energy at bottom most, that is kinetic energy plus potential energy, हाँ या ना? Okay, what will be the kinetic energy at the top most, kinetic energy का फॉर्मूला क्या होता है, that is half m v1 का square plus what is potential energy, भाई पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा टॉप मोस्ट पे, तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला आ जाएगा m g h. But what is h, अगर मैं बॉटम को इसको रेफरेंस ले लूं, this is the reference line, तो this is r and this is r, the radius, yes और नो। तो अगर ये आर है, ये आर है, तो पूरा हाइट कितना हो जाएगा, दैट इज टू आर। तो instead of writing h I can write two r, हाँ या ना? ये मेरे को मिल गया टॉप मोस्ट का इज इक्वल्स टू। अब जरा बताओ बॉटम मोस्ट का काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, that is half M V square बराबर टू आ जाएगा वहाँ पे, क्योंकि हम लोग बॉटम मोस्ट की बात कर रहे हैं। अब पोटेंशियल एनर्जी अगर बात करें तो बॉटम मोस्ट पे पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, जीरो, बिकॉज यहीं से रेफरेंस ले रहे हैं ना, जब यहीं से रेफरेंस ले रहे हैं तो यहाँ से यहाँ तक का हाइट कितना होगा, जीरो। भाई यहाँ से यहीं तक का हाइट कितना होगा, जीरो। भाई यहाँ पे कोई हाइट नहीं होगा ना, यहीं से हाइट नाप रहे हैं अपन, तो यहाँ पे कोई हाइट नहीं, तो कोई हाइट नहीं तो पोटेंशियल एनर्जी नहीं, तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगा, जीरो। अब देखो जरा क्या मिलेगा, V1 ऑलरेडी मैंने कैलकुलेट किया हुआ है, V1 कितना है, V1 का स्क्वायर दैट इज आरजी, तो यहाँ पे मैं आरजी पुट कर सकता हूं, तो that is half M R G plus ये क्या हो जाएगा, that is two M R G is equals to half M V two का स्क्वायर, हाँ या ना। सारा टू से मल्टीप्लाई, टू से मल्टीप्लाई कर दो सबको, सबको टू से मल्टीप्लाई कर दोगे क्या मिलेगा, यहाँ पे टू कैंसिल हो जाएगा, that is M R G plus यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर दोगे that is four M R G, यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर दोगे that is M V square. सारे में से एम कैंसिल हो जाएगा, देखो जरा सब में से एम उड़ा दो, ये एम, ये एम, ये एम गेट कैंसिल, यस और no. R G plus four R G that become five R G is equals to V two का square, so therefore V two will be under root five R G, ये फाइव है, हाँ, under root five R G and this is the maximum velocity. अगर कहीं पे तुमको देखना है तो भाई मैक्सिमम वेलोसिटी कहां होता है, मैक्सिमम वेलोसिटी होता है बॉटम मोस्ट पे, यह है maximum velocity. Clear? Okay, maximum velocity कहां होता है, at the bottom most. Okay, bottom most पे जो वेलोसिटी होता है वो होता है v2 is equals to under root five R G. मतलब इतनी वेलोसिटी अगर तुमको दोगे तो वो कहां जाएगा, तो वो ऊपर जाएगा, एकदम ऊपर। और ऊपर कितना देना पड़ेगा, ऊपर देना पड़ेगा अंडर रूट आर जी, इतना दे दोगे वो नीचे आ जाएगा, क्या हो जाएगा, नीचे हो जाएगा, बराबर। मतलब अगर इतना वेलोसिटी तुम ऊपर दोगे तो वो ऊपर से नीचे आएगा, और इतना वेलोसिटी अगर तुम नीचे दोगे तो यहां से वो ऊपर जाएगा, याद रखना। ओके, क्लियर बात समझ आ रही है, समझा? ओके, पूरे VerticalCircular Motion में ये मैक्सिमम वेलोसिटी है, पूरे VerticalCircular Motion में ये मिनिमम वेलोसिटी है, मतलब इससे कोई कम वेलोसिटी नहीं हो सकता और इससे कोई ज्यादा वेलोसिटी नहीं हो सकता, याद रखना। ओके, पूरे VerticalCircular Motion में ये मैक्सिमम वेलोसिटी है, याद रखना। ओके, ज्यादा मतलब क्या कि ये वैल्यू तो इससे ज्यादा तुम दे ही सकते हो, इससे ज्यादा भी तुम लगाओ, ये वैल्यू से ज्यादा भी अगर तुम लगाओगे तो भी VerticalCircular Motion होगा, बट पूरे VerticalCircular Motion में जो सबसे बड़ा वैल्यू होगा ना वो बॉटम मोस्ट का होगा, उसके बाद सारा वैल्यू होगा। ओके, बॉटम मोस्ट पे बहुत ज्यादा लगता है, याद रखना। क्लियर बात समझ में आ गई? ओके, चलो अब हम लोग टेंशन की बात कर लेते हैं, एट द सेम टाइम हम लोग टेंशन की भी बात कर लेंगे। तो अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग टेंशन की बात करें तो यहां से ही देखो टेंशन का वैल्यू मिल जाएगा हमको, यहां से ही देखो टेंशन का वैल्यू मिल गया हमको। यहां से जरा टेंशन निकालो, देखो क्या मिलेगा। तो टेंशन विल बी।
T one इधर रखो और mg को उधर भेज दो, तो क्या मिलेगा, that is M V one square by R minus M G. तो ये आ गया मेरे को टेंशन। सेम यहां पे अगर तुम बॉटम मोस्ट के लिए देखने जाओगे तो बॉटम मोस्ट के लिए देखो जरा, mg कहां एक्ट करेगा, नीचे, तो ये मेरा mg हो गया। टेंशन कहां एक्ट करेगा, ऊपर, टेंशन क्योंकि अवे फ्रॉम द बॉडी होता है, तो ये बॉडी है, बॉडी से away, that is T two less से। तो अब यहां पे तुमको सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है, देखो the net force acting toward centre. तो the net force acting toward centre, which is the net force acting toward centre, that is T two minus M G. तो T two minus M G है will be equals to that is M V square by R, है ना। तो T two minus M G is equals to M V square by R. अब ये एम जी को उधर भेज दो तो क्या मिलेगा, therefore T two is equals to M V two का square by R plus M G. तो यहां पे प्लस एम जी आ जाएगा, बराबर, ये we to हो जाएगा क्योंकि हम लोग बॉटम मोस्ट की बात कर रहे हैं ना। तो सेम कहानी है, देखो जरा भाई, यहां पे क्या हो रहा है, एम जी माइनस हो रहा है, इसीलिए यहां पे टेंशन कम होगा। यहां पे mg प्लस हो रहा है, मतलब टेंशन यहां पे ज्यादा होगा। तो तुम ये भी बोल सकते हो कि भाई जो मैक्सिमम टेंशन होता है वो बॉटम मोस्ट पे होता है और जो मिनिमम टेंशन होता है वो टॉप मोस्ट पे होता है। ओके, टॉप मोस्ट पे यहां पे मिनिमम टेंशन लगेगा। ओके, याद रखना ये वैल्यू मत पुट कर देना, ये वैल्यू यहां पे पुट कर दोगे तो आंसर जीरो निकल जाएगा। ओके, यहां पे भाई वेलोसिटी मिनिमम कब से कम, टेंशन कब जीरो होगा, जब तुम्हारी वेलोसिटी अंडर रूट आरजी होगी, याद रखना। ओके, अगर अंडर रूट आरजी के अलावा भी तो वैल्यू हो सकता है ना, उस दौरान कितना टेंशन लगेगा भाई, वो वेलोसिटी यहां पे पुट करो, calculate the value of tension. Clear बात में आ गया? तो this is the minimum tension and this is the maximum tension. Okay, हाँ या ना? आगे बढ़े, अब हम लोग देखेंगे मिडवे। ये जो मिडवे की कहानी है ना, ये हम लोग देखेंगे कि मिडवे में कितना आ, ये होता है। सेम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाएंगे हम लोग, सेम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। तो फॉर थर्ड किसके लिए, midway position, for midway position. Okay, midway में सेम हम लोग कहानी लगाएंगे, किसमें किसमें भाई, यहां पे which is nothing but a bottom most, और यहां पे this is nothing but a midway. Midway और बॉटम मोस्ट का हम लोग दोनों कैलकुलेट करेंगे। ओके, दोनों जगह हम लोग कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाएंगे। तो जरा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाओ, तो by conservation of energy, by conservation of energy, by conservation of energy क्या हो जाएगा, देखो जरा, by conservation of energy total energy at one will be equals to the total energy at two, है ना। बट यहां पे हम लोग किसका डिस्कशन कर रहे हैं, हम लोग यहां पे डिस्कशन कर रहे हैं टू और थ्री का, तो वहां पे क्या कर देंगे, टू और थ्री लिख देंगे। तो यहां पे क्या हो जाएगा, that is total at two and total at three. तो total energy at two and total energy at three, भाई दोनों एनर्जी सेम होगा। What is total energy, same कहानी, kinetic energy two plus potential energy two, is equal to what is total energy, तो that is kinetic energy 3 plus potential energy 3, हाँ या ना। अब मुझे पता है भाई यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी होगा वो तो जीरो ही होने वाला है, हाँ या ना। ये जो पोटेंशियल एनर्जी होगा ये तो जीरो होगा, क्योंकि बॉटम मोस्ट पे जो पोटेंशियल एनर्जी है वो जीरो, तो ये जीरो हो गया। What is kinetic energy, यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगा, that is half M V two का स्क्वायर इज इक्वल्स टू, यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा that is half M V three का स्क्वायर प्लस पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगा, that is M G H. But what is H, जरा ध्यान दो भाई, एच क्या है, इनके बीच में हाइट क्या है, जरा ध्यान दो। तो ये आर का हाइट है, देखो जरा, ये बॉटम मोस्ट है और ये मिडवे है, इनके बीच में जो हाइट है वो हाइट कितना है, that is R, the radius, yes और नो। तो यहाँ पे एच के जगह instead of H write down R, okay. वही कहानी है, देखो जरा, आ, टू का वैल्यू तुमको पता है, टू का वैल्यू पुट कर दो, दैट इज हाफ एम, यहाँ पे टू के जगह क्या आ जाएगा, that is five R G. हम लोग ने अभी देखा भाई वेलोसिटी टू के जगह क्या है, five R G is equals to half, यहाँ पे क्या आ जाएगा एम वी थ्री का square plus M G R, हाँ या ना। अब जरा क्या करो, आ, ये कर दो, टू से मल्टीप्लाई कर दो सबको, सबको टू से मल्टीप्लाई कर दोगे, यहाँ पे क्या हो जाएगा, that is five M G R is equals to, यहाँ पे, आ, हट जाएगा, that is M V three का स्क्वायर प्लस यहाँ पे टू आ जाएगा, टू एम जी आर, ये फाइव एम जी आर है, ये टू एम जी आर है, इधर आके माइनस हो जाएगा, that become three M G R is equals to M V three का square, M M get cancel, M M cancel हो गया, क्या मिलेगा वी थ्री का square is equals to under root three R G, ये स्क्वायर यहां भेज दो तो वी थ्री कितना हो जाएगा, वी थ्री हो जाएगा under root three R G. This is the midway का वेलोसिटी, ओके। ये क्या है, ये मिडवे का वेलोसिटी है। क्लियर बात समझ आया? मतलब मिडवे में यहां पे देखो, ये जो मिडवे है ना, यहां पे तुमको कम से कम कितनी वेलोसिटी देनी है, कम से कम तुमको वेलोसिटी देनी है under root three R G. कितना वेलोसिटी देना है, under root three R G, okay. इतना वेलोसिटी तुम दोगे तो मिडवे से वो कहां पहुंचेगा, मिडवे से वो ऊपर पहुंचेगा, ओके। और ऊपर कितना लगाओगे, ऊपर लगाओगे that is nothing but under root R G, तो वो कहां पहुंचेगा, नीचे पहुंचेगा। अब नीचे पहुंच गया यस और नो, ओके। अब नीचे तुम कितना लगाओगे, नीचे अगर तुमने लगा दिया five under root five R G तो वो डायरेक्ट ऊपर पहुंच जाएगा, याद रखना, ओके। तुमको फिर मिडवे पे लगाने की जरूरत नहीं है। हाँ, अगर तुमने नीचे कुछ कम लगाया, ओके, तो तुम मिडवे तक पहुंचोगे, और मिडवे के बाद तुम कहां लगाओगे, मिडवे के बाद तुम लगाओगे दैट इज ऊपर की तरफ, दैट इज मिडवे में कितना लगेगा, under root three R G, okay. और याद रखना, अगर बॉटम से मिडवे तक पहुंचना है, अगर बॉटम से सिर्फ मिडवे तक आना है, तो उस दौरान जो वेलोसिटी लगती है वो लगती है under root two R G, okay. मतलब अगर तुमको सिर्फ यहां से, सिर्फ बॉटम से, सिर्फ बॉटम से कहां आना है, ऊपर आना है, सिर्फ यहां तक आना है, तो इसके दौरान वेलोसिटी लगाओगे टू आर जी, याद रखना। अगर फाइव आर जी लगा दिया यहां पे तो तुम पूरा यहां पे आ जाओगे, बट अगर तुमको यहां से सिर्फ यहां आना है तो वेलोसिटी लगाओगे कितना, टू आर जी, ये चीज का ध्यान रखना, ओके। क्लियर?
समझा? यस और नो? ओके, ये नोट की तरह तुम लिख सकते हो, नोट की तरह याद कर लो ये चीज को कि भाई अगर बॉटम से मिडवे पे आना है तो अंडर रूट टू आर जी लगाना है, थ्री, टू आर जी लगाना है, क्या लगाना है, टू आर जी लगाना है। ओके, अब अगर हम लोग टेंशन की बात करें तो यहाँ पे देखो टेंशन कहाँ लगेगा, दैट इज टुवर्ड सेंटर, हाँ या ना? और मेरे को पता है भाई नीचे यहाँ पे एमजी एक्ट करेगा, तो मेरे ख्याल से टेंशन और एमजी का कोई लेना देना नहीं है। देखो जरा टेंशन ऐसे है और एमजी ऐसे है, तो दोनों का कोई भी लेना देना नहीं है। तो यहाँ पे अकेला टेंशन कौन प्रोवाइड कर रहा है, सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है। तो टी थ्री टेंशन क्या हो जाएगा, that is M V square by R, और कौन सा वेलोसिटी आएगा, एट थर्ड पोजीशन, तो ये आ जाएगा टेंशन, ये आ गया टेंशन। ओके, तो टी थ्री टेंशन कितना होगा, that is M V three square by R. Okay, ये आ गया मेरा टी थ्री टेंशन। ये क्या है मेरा टी टू टेंशन, और ये क्या है मेरा T one tension. Okay, at the top most, at the bottom most and at the midway, ये मिडवे पे टेंशन है। ओके, अब अगर मैं दोनों टेंशन का ये दोनों टेंशन को अगर डिफरेंस करता हूं ना, लेट्स से टॉप मोस्ट और बॉटम मोस्ट टेंशन को अगर मैं माइनस करता हूं, दोनों को डिफरेंस लेता हूं, तो आंसर आता है that is T two minus T one का जो वैल्यू आएगा वो आएगा सिक्स एम जी। क्या आ जाएगा, सिक्स एम जी। और ये कैसे आया, ये तुमको होमवर्क है। ओके, ये तुमको होमवर्क है। क्या करना है भाई, यहां से टी टू उठाना है, टी वन उठाना है, दोनों को माइनस करना है। तो एल एच एस माइनस करना है, आर एच एस भी माइनस करना है। आर एच एस माइनस करने के बाद क्या करना है, वेलोसिटी का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है। वेलोसिटी का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे तुम लोग, माइनस माइनस करोगे, तुमको आंसर आ जाएगा T two minus T one is equal to six M G. Okay, तो ये ट्राई करना, अगर आया तो वेल एंड गुड है, नहीं आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो कि सर समझ में नहीं आया, हम नेक्स्ट लेक्चर में ये चीज स्टार्ट कर देंगे, ये चीज मैं तुमको बता दूंगा कि भाई कैसे सॉल्व हुआ। क्लियर, बात समझ में आ गया एवरीवन, पक्का? ओके, चलो बहुत बढ़िया। तो यहां पे हम लोग ने सारा डिस्कशन कर लिया VerticalCircular Motion का। नेक्स्ट कहानी आ जाते हैं। नेक्स्ट कहानी स्पीयर ऑफ डेथ। ओके, किसकी कहानी, स्पीयर ऑफ डेथ। अब spear of death is same as the VerticalCircular Motion, बस फर्क क्या है कि भाई ये मान लो कि ये स्पीयर ऑफ डेथ है, तुम लोग ने देखा रहेगा कि आ, सर्कस में ही मैं बात कर रहा हूं, एक स्पीयर होता है उसके अंदर बाइक दौड़ाते हैं, ये सोनो देखा रहेगा। ओके, बाइक हो गया, कार हो गया, जो भी हो गया वो चलाते हैं, ऐसा देखा रहेगा तुम लोग ने। ओके, ऐसा बाइक दौड़ाते हैं पूरे स्पीयर में। तो स्पीयर ऑफ डेथ जो है ना, स्पीयर ऑफ डेथ और VerticalCircular Motion, ये दोनों सेम चीज है, बस फर्क क्या आता है मालूम है क्या? फर्क ये हो जाता है कि भाई यहां पे टेंशन नहीं है, यहां पे आता है एक नॉर्मल रिएक्शन, क्योंकि यहां पे कॉन्टैक्ट है ना, तो कॉन्टैक्ट है तो यहां पे नॉर्मल रिएक्शन आता है। मतलब instead of tension, okay, instead of tension, instead of tension इंस्टेड ऑफ टेंशन वहां पे क्या आ जाएगा, रिप्लेस क्या हो जाएगा, नॉर्मल रिएक्शन रिप्लेस हो जाएगा, नॉर्मल रिएक्शन सब जगह आ जाएगा, याद रखना। मतलब जहां जहां तुमको टेंशन दिखेगा वहां वहां मात्र क्या लिख देना है, नॉर्मल रिएक्शन लिख देना है, दैट इज एन। ओके, तो यहां पे जो भी फॉर्मूलाज है, जहां पे जो भी कहानी है, जहां पे तुमको टेंशन दिख रहा है वहां पे तुम नॉर्मल रिएक्शन लिख दो, same this is nothing but a spear of death. Okay, तुमको उतना ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, वही तुम्हारा स्पीयर ऑफ डेथ रहेगा। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन, पक्का समझ में आया कहानी? चलो ओके, एक बार ट्राई करो स्पीयर ऑफ डेथ समझने की, सेम टू सेम है, बस यहां पर रस्सी नहीं है ना, तो रस्सी नहीं है मतलब टेंशन नहीं होगा, यहां पे कांटेक्ट है, और कांटेक्ट के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, कांटेक्ट के लिए यूज करते हैं हम लोग नॉर्मल रिएक्शन। तो जितना भी टेंशन है हम लोग ने VerticalCircular Motion में जो भी देखा वो सारे टेंशन को रिप्लेस कर दो किसके साथ, नॉर्मल रिएक्शन के साथ। ये तुम्हारा स्पीयर ऑफ डेथ हो गया। स्पीयर ऑफ डेथ तुम लोगों ने देखा रहेगा सर्कस के अंदर एक, अ, मोटरसाइकिल घूमता रहता है, ओके, स्पीयर ऐसा रहता है, जाली का केज होता है, उसके अंदर वो मोटरसाइकिल घूमते रहता है, that is nothing but a spear of death, वही होता है तुम्हारा स्पीयर ऑफ डेथ। क्लियर? चलो अगला कहानी, vehicle on the top of the convex bridge. Okay, so convex bridge मतलब भाई ऐसा कुछ तो कॉन्वेक्स शेप का ब्रिज होगा, लेट्स से ऐसा कुछ तो ब्रिज है और यहां पे कोई तो व्हीकल है और यहां पे मेरे को मिनिमम वेलोसिटी बताना है कि भाई कितनी मिनिमम वेलोसिटी से वो ट्रैवल होगा। ओके, कितनी कम से कम वेलोसिटी से वो ट्रैवल होगा। जैसे तुम्हारा, तुम लोगों ने देखा रहेगा स्पीड ब्रेकर, तो ये स्पीड ब्रेकर एक तरह का, ओके, स्पीड ब्रेकर है। अब वो स्पीड ब्रेकर में तुम कम, अगर देखो कभी-कभी तुम याद करो, तुम अगर बाइक चलाते हो, बाइक को स्पीड लेके आओ तो वो स्पीड ब्रेकर से उछल जाती है, बट वही अगर बाइक को स्लो लेके जाओ तो वो मस्त से स्पीड ब्रेकर को पूरा पूरा चिपक के रहती है, यस और नो, ओके। और कभी-कभी बाइक स्पीड लेके आओ तो स्पीड ब्रेकर से उछल जाती है, मतलब वो कॉन्टैक्ट छोड़ देती है। तो मेरे को बताना है मिनिमम वेलोसिटी, वो मिनिमम वेलोसिटी बताना है कि वो कॉन्टैक्ट ना छोड़े, ओके, कम से कम, मतलब कॉन्टैक्ट छोड़ने से पहले की वेलोसिटी, मतलब इतने कम वेलोसिटी से ट्रैवल करना है कि कॉन्टैक्ट छोड़े उससे पहले की वेलोसिटी, ओके। तो यहां पे देखो कौन-कौन सा फोर्स लगेगा, नीचे लगेगा इसका एमजी, ऊपर लगेगा नॉर्मल रिएक्शन क्योंकि कॉन्टैक्ट ऊपर की तरफ है तो ऊपर लगेगा नॉर्मल रिएक्शन, यस और नो। अब यहां पे देखो नेसेसरी सेंट्रिपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है, तो नेसेसरी सेंट्रिपिटल नेट फोर्स कौन प्रोवाइड करेगा, एमजी नीचे की तरफ है और, अ, नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की तरफ है, तो क्या आ जाएगा MG minus normal reaction is equals to MV square by R, हाँ है ना, that is MG minus N is equals to MV square by R, okay. अब ध्यान दो, थोड़ा सा समझने की कोशिश करो, तुमको बोला है कि मिनिमम वेलोसिटी मतलब कम से कम वेलोसिटी से ट्रैवल करना, ओके। मतलब मान लो कि ये कर्व है, अब देखो जरा, ये जब कर्व, जब बॉडी इधर से इधर इधर आएगी, बॉडी इधर आएगी, बॉडी इधर आएगी, तो एक ऐसा पोजीशन आएगा कि बॉडी अपना कॉन्टैक्ट छोड़ देगी, हाँ या ना, बॉडी अपना कॉन्टैक्ट छोड़ देगी, और जैसे ही वो अपना कॉन्टैक्ट छोड़ देगी भाई there will be no normal reaction. Normal reaction का मतलब क्या होता है? Support reaction. नॉर्मल रिएक्शन का मतलब क्या होता है? Support reaction. अगर बॉडी, अगर बॉडी अपना सपोर्ट ही छोड़ देगी, अपना बोलते हैं ना कांटेक्ट ही छोड़ देगी, तो कांटेक्ट छोड़ने के बाद भाई ऑब्वियसली है कि उसका जो नॉर्मल रिएक्शन है वो क्या हो जाएगा? जीरो। तो मेरे को क्या देखना है, मेरे को मिनिमम वेलोसिटी निकालना है कि कब वो अपना कांटेक्ट छोड़ेगी। तो यहां पे अगर हम लोग देखने जाए मिनिमम कितना हो जाएगा when n is equals to zero. Okay, तो for no contact, for no contact with surface, तो n क्या हो जाएगा, n हो जाएगा जीरो। अब n जीरो हो गया तो क्या मिलेगा, mg is equals to mv square by r, m m get cancel, या r इधर आ जाएगा, that is rg is equals to v square, ये स्क्वायर इधर आ जाएगा तो v is equals to under root rg। तो ये आ गया v is equals to under root rg। This is the minimum velocity, ये कम से कम वेलोसिटी याद रखना, ये सबसे मिनिमम वेलोसिटी, मतलब इतने वेलोसिटी से तुम ट्रैवल करोगे तो जाके तुम्हारी कहानी अच्छे से रहेगी। ओके, याद रखना। ओके, मिनिमम नहीं, सॉरी मैक्सिमम वेलोसिटी होगी, क्योंकि इससे ज्यादा तुमने अगर ट्रैवल किया तो तुम उसको तोड़ के बाहर चले जाओगे, याद रखना। ओके, मतलब इतने वेलोसिटी से तुम अगर लेके जाओगे तो तुम उस पर कॉन्टैक्ट में बने रहोगे, अगर इससे ज्यादा वेलोसिटी बना लिया तो तुम उस कॉन्टैक्ट को छोड़ दोगे, मतलब तुम स्पीड ब्रेकर पे उछल के जाओगे, क्या जाओगे, उछल के जाओगे। ओके, याद रखना। कभी तुम देखो कि अगर छोटा ये रहता है, क्या बोलते हैं, स्पीड ब्रेकर रहता है, तो हम क्या करते हैं, फटाक से उसके ऊपर चले जाते हैं, बट बड़ा रहता है तो हमको गाड़ी स्लो करनी पड़ती है। ओके, क्यों? क्योंकि भाई उसके हिसाब से वो स्पीड वैरी करेगा, that is v is equals to under root r g. समझा? तो this is nothing but a vehicle on the top of the convex bridge. Okay, clear, समझा सबको? सो, यहां पे हम लोग भाई हमारा जो यूसीएम वाला जो टॉपिक है, ओके, पूरा चैप्टर नहीं, जो यूसीएम यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन वाला टॉपिक है, वो सारा चीज हम लोग ने खत्म कर दिया है। अब उसमें इंपॉर्टेंट क्या क्या है वो भी बता देता हूं। जैसे ConicalPendulum भाई एग्जाम में पूछ चुका है, VerticalCircular Motion एग्जाम में पूछ चुका है, vehicle at the top of the convex bridge अभी तक एग्जाम में नहीं पूछा है, बट ये दोनों एग्जाम में पूछ चुका है, तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गए। इनको बहुत बार पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, बार बार पढ़ते रहो। ओके, यहां पे हम लोग ने सर्कुलर मोशन वाला पार्ट खत्म कर दिया। In next lecture we will, uh, start with, uh, the rotational वाला पार्ट, जो हमारा रोटेशनल मोशन का पार्ट है वो हम स्टार्ट करेंगे। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे। ये वीडियो, uh, ज्यादा लेंदी हो जाएगा, तो नेक्स्ट लेक्चर जो हमारा आएगा वहां पे हम लोग वर्टिकल सर्क-, um, Rotational Motion की बात करेंगे, वहां पे हम लोग सर्कुलर मोशन की बात नहीं करेंगे, वहां पे कहानी थोड़ी सी चेंज हो जाएगी। ओके, सारा डिस्कशन करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे हम लोग। क्लियर, बात समझ में आ गया? ओके, सो अगर आज किसी को डाउट है तो भाई पढ़ो पहले, समझो, अगर कुछ डाउट आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में क्या करना है, वो डाउट को मेंशन कर देना है। अगर फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो मुझे Instagram पे डीएम कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग वहां पे भी डिस्कशन कर लेंगे। क्लियर, बात समझ में आ गया? अगेन I am saying कि भाई देखो बहुत बेहतरीन बैच चालू होने वाला है, सारा चीज तुम लोगों का कंप्लीट होने वाला है। तो सबसे पहले क्या करना है भाई, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो चैनल को subscribe कर लो और परे अपने दोस्तों को, ब-, ब-, सारे के सारे अपने कलीग्स को क्या करो, शेयर कर दो ये चीजें। ओके क्लियर, समझ में आ गई? इसके जो भी नोट्स हैं, जो भी रिटर्न नोट्स हैं, वो तुमको, अ, JR Tutorials का जो ऐप है उसके अं-, ऊपर मिल जाएगा, तो तुम वहां जाके विजिट कर सकते हो, इसका नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। ओके क्लियर, चलो सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.